हेलो स्टुदेंट्स वेलकम तु मैफगेट इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस गेट 2019 इलेक्टिकल ब्रांच क्योशन और अब तक हम देख चुके हैं EC 2019 के क्योशन को और आफ्टर इलेक्टिकल हम डिस्कस करेंगे मेकनिकल सिविल और आइन ब्रांच के क्योशन को भी जलिए देखते हैं सबसे पहले एलेक्टिकल में कैसा क्योशन आया है दे क्योशन इस रैंक ओफ मेट्रिक्स M is equal to 01110110 एक मेट्रिक्स हमारे पास है जिसका ओडर 3 क्रॉस 3 है और इस मेट्रिक्स M की रैंक हम से आसकी गई है इस मेट्रिक्स M की रैंक मतलब यह simple rank of मेट्रिक्स का क्योशन है मींस यह linear algebra से पूछा गया क्योशन है तो सबसे पहले rank कैसे find out करते हैं उसको discuss कर लेते हैं वैसे हम इसको linear algebra में जहां हमने बहुत detail में discuss किया है वहां discuss किया था rank को आप चाहें तो एक बार पहले उस वीडियो को देख सकते हैं और फिर उसके बाद वापिस आप यहां आ सकते हैं और फिर भी एक बार revision के लिए rank कैसे निकालते हैं किसी भी matrix की हम यहां discuss करते हैं हम जानते हैं मान लीजिए कोई matrix हमारे पास A है जिसका order m cross n है suppose we have a matrix A जिसका order m cross n है और अगर इस m cross n की matrix की rank की बात की जाएगी तो हम जानते है rank of A is less than equals to क्या होने वाला है minimum of m इस m और n में से जो minimum होगा वो उसकी rank होगी matrix की मान लिया m minimum है m minimum है यहां पर तो rank of A is less than equals to m हो जाएगा अब less than equals to m है यहां इस case में कब less than m होगा और कब equals to m होगा इसको दिखना पड़ेगा तो क्या करेंगे सबसे पहले हम matrix A के अंदर m cross m का determinate देखेंगे अगर यह matrix का determinate आ गया non zero तो clearly हम वो सकते हैं इस matrix A की rank क्या होगी equals to m होगी लेकिन अगर इस matrix A का जिसका order m cross m है इसका determinant 0 आ गया तो हम बोलेंगे कि इस matrix A की rank क्या होने वाली है less than m होने वाली है यह बहुत simple concept है यह already हम linear algebra में डिसकस कर चुके हैं यहां मैंने quick revision लिया है okay now आईए आप इस question को discuss करते हैं इसके basis पर तो सबसे पहले बात करें इस question की matrix का order मुझे गेवर है 3 x 3 3 x 3 है मतलब जैसे आपको ही बात समझ मैं रैंक निकालना है इसका मतलब clearly आपको समझ आना चाहिए कि आपको इस matrix का determinant निकालना है आपड़़् निकालने की हा पर बहुत सारे उपशन होसकते हैं या बहुत सारे methods Christmas हो सकते हैं तो सबसे पहले जो देदर्व भेन निकालना है यह 3 x 3 की matrix से हम जाते है डिटमरें निकालना 3 x 3 की matrix का बहुत ही easy होता है तो कैसा है आपको तो 0 into something that is 0 और फिर यहां होने वाला है minus 1 इस minus 1 के respect में करेंगे जब minus 1 के respect में करेंगे तो minus 1 वाली row और column को छोड़ देंगे तो आपको मिलने वाला है यहां से क्या 0 minus 1 okay और देन इस plus 1 के respect में करेंगे तो plus 1 के respect में इस plus 1 वाली row और column को छोड़ देंगे तो मिलने वाला आपको यहां से क्या वापिस 1 minus 0 that is equals to what students plus 1 and plus 1 that is equals to 2 which is clearly not equals to 0 मुझे यह समझे आगई बात कि यह जो matrix है जो 3 cross 3 की matrix है उस 3 cross 3 की matrix M का जो determinate है that is not equals to 0 तो we can say M या determinate of M is not equals to 0 here determinate of M is not equals to 0 उसका मतलब clear हो गया कि this matrix M की rank क्या होने वाली है 3 होने वाली matrix M की rank क्या होगी students यहां से 3 होगी कैसे और आप समझ सकते हैं क्योंकि अभी-भी हमने इस बात समझे है और अगर इस 3 cross 3 की matrix का determinate non 0 आ जाए तो rank क्या होगी equals to 3 होगी क्योंकि यहां पर maximum जो आ रहा है order 3 cross 3 है और rank भी maximum मुझे 3 मिल रही है इसका मतलब यह जो matrix है इस matrix की rank कैसी होगी full rank होगी ओके तो इस question का answer हमारे लिए हो जाएगा 3 यह तो मैंने बताया आपको first method से determinate निकालना अगर आप चाहे तो आप एक और तरीके से या एक और method से इस matrix का determinate निकाल सकते हैं कैसे basic transformation की help से basic transformation की help से क्या कर सकते हैं हम सब से पहले first or second row को interchange कर सकते हैं या इस case में students तो determinate of m is equals to अगर मैं first second को interchange करो तो बनेगा 100 यह बनेगा 011 and this will become 110 अब क्या कर सकते हैं क्यों क्यों क्योंकि यहां से हम रो या column transformation use कर सकते हैं अब चाहे तो दोनों option आपके पास है आप चाहे तो direct determinate यहां से निकाल सकते हैं आप चाहे तो transformation लगा कि भी determinate कर सकते हैं डिटमेट सकते हैं तो यहां से मैं क्या कर सकती हो यहां एक basic transformation लगाना है मुझे बस R3 के place पे R3-R1 हम जानते हैं रो या column transformation में सबसे basic rule होता है very first element 1 हो और जब कभी very first element 1 है तो उसकी नीचे के सारी elements को हम क्या बनाने की try करते हैं 0 बनाने का try करते हैं तो यहां second row में तो ही 0 है इस 3rd row वाले element को 0 बनाया जा सकता है और फिर हम direct determinant निकाल सकते हैं तो यहां बन जाएगा after using R3 at the place of R3 R3-R1 तो मुझे मिलने वाला है यह बने का 1001 1 1 और 1-1 0 1-0 1 & 0 sorry it is 1-1 0 it is 101 sorry it is 101 okay now यह बने वाला है हमारे पास में क्या 0-1-1 ओके अब इस matrix का determinant निकाला है किसके respect में निकालेंगे हम इस 1 के respect में 1 के respect में निकालेंगे clearly मुझे दिख रहा है यह बने वाला है मेरे पास में क्या माइनस 1 और माइनस 1 तो मतलब यह जो भी value आए कि that is surely not equals to 0 अगर यह not equals to 0 अगया इसका मतलब क्या हो गया इस matrix का determinant हो गया not equals to 0 इस matrix M की जो rank है वो क्या हो जाएगी 3 हो जाएगी क्यों क्योंकि इस matrix का order कितना आ रहा है 3 cross 3 आ रहा है तो clearly हम यहां से यह बात बोल सकते है rank of matrix M is equal to what students 3 okay now तो इस question का answer उसकी इसमें भी 3 रहेगा तो हम इस question का rate rate basic जो हम जानते हैं जो usual हमारा regular method उससे भी कर सकते हैं और हम इस matrix का rate rate row या column transformation से भी कर सकते हैं okay students thank you